फ्रेंड्स, जो भी MOTOR VEHICLE INSOECTOR बनने के लिए तैयारी कर रहे हैं, चाहे MOTOR VEHICLE INSOECTOR बनना है, उसके लिए पहले CRITERIA आप समझ लीजिए। कोई भी स्टेट में, इंडिया में हर एक स्टेट अलग-अलग तरह से DTO और RTO नियुक्त करता है। DTO होता है डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर और RTO होता है रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर, दोनों को कंबाइन में बोलते हैं MOTOR VEHICLE INSOECTOR या गाड़ी पर्यवेक्षक। तो इस नौकरी की तैयारी करने के लिए आपको तीन चीज़ करना होता है। बीटेक या डिप्लोमा आपको करना पड़ेगा ऑटोमोबाइल या मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, या तो डिप्लोमा मतलब पॉलिटेक्निक पास कर लीजिए ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, या बीटेक पास कर लीजिए ऑटोमोबाइल या मैकेनिकल इंजीनियरिंग से। उसके बाद आपको ड्राइविंग लाइसेंस का प्रोसीड्योर करना है कंप्लीट, हेवी ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए फाइनली, जिसको करने के लिए पहले आपको लर्नर लाइसेंस बनाना पड़ता है, उसके बाद आपको लाइट करना पड़ता है, उसके बाद आपको मीडियम करना पड़ता है, फिर आपको हेवी करना पड़ता है। तो हेवी ड्राइविंग लाइसेंस आपको CRITERIA पूरा करना है। तीसरा होता है क्या, आपको किसी भी private company, semi private company उसमें काम करना होता है, या गवर्नमेंट में भी आप काम कर सकते हैं। अगर गवर्नमेंट से आप एक्सपीरियंस दे रहे हैं, तुरंत आप कॉलेज से निकलते ही गवर्नमेंट नौकरी मिल गया होंगे तो, क्योंकि जो MVI MOTOR VEHICLE INSOECTOR है वो भी गवर्नमेंट नौकरी है, लेकिन उससे अगर आपको लगे जिस नौकरी आप कर रहे हैं जो गाड़ी रिलेटेड है, व्हीकल रिलेटेड है, लेकिन आप जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, तो आप भी उसके लिए CRITERIA, CRITERIA पूरा कर रहे हैं, तो आप भी उसके लिए इंटरव्यू दे सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं। और कुछ कुछ जगह पे तो आज कुछ कुछ स्टेट में अपना हाइट मेंशन कर दिया है, जैसे कि लड़का है तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर जनरल कास्ट को होना चाहिए, इस तरह वो S C, S T, O B C या महिला के लिए अलग-अलग हाइट CRITERIA कर दिया है। कुछ कुछ स्टेट है जो हाइट CRITERIA अभी तक नहीं किया है, तो वो किसी भी हाइट का लड़का उस नौकरी के लिए अप्लाई कर सकता है और एग्जाम, इंटरव्यू और दे सकता है और नौकरी भी ले सकता है। तो फ्रेंड, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर देना। अगर इस वीडियो में कुछ कमी आपको देखे तो वो भी आप कमेंट करके बताना, क्योंकि अगला वीडियो में मैं वो कमी को दूर करके फिर वीडियो अपलोड करूँगा। Thank you.